हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम सुबह शाम का इतना टेस्टी, मज़ेदार हल्का फुल्का ऐसा नाश्ता बनाएँगे जिसे आप ब्रेकफास्ट में बिना तेल का भी बना के खा सकते हैं और शाम को क्रिस्पी और चटपटे भी। और इसे हम बनाएँगे बिना आलू वाले, सूजी से बनाने वाले हैं। तो चलिए बनाते हैं आलू और सूजी का ये मज़ेदार नया नाश्ता। तो फ्रेंड, वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसके सामने समोसा और कचौड़ी को भूल जाएँगे। अगर आप डाइटिंग करें तो ये रेसिपी आपके लिए बेस्ट है क्योंकि ये बिना ऑयल के भी बन जाती है। तो आपको जो तरीका ज़्यादा पसंद आए कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिया है। यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का बर्तन लिया है और अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे आइए आपको बता देते हैं। तो अब इसके अंदर हम रखेंगे छन्ना। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक छन्ना लिया है। अगर आपके पास इस तरीके का छन्ना ना हो तो आप इसकी जगह पे कोई और चीज़ भी ले सकते हैं जिसमें इस तरीके से बारीक बारीक छेद हो, यानी कि जाली वाला कपड़ा भी ले सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे सूजी, जिसको रवा बोलते हैं, सेमोलिना बोलते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे मैंने बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास मोटी वाली हो तो आप उसको छान लीजिएगा और फिर इस्तेमाल कर लीजिएगा। तो अगर आपके पास बहुत ज़्यादा मोटी है तो आप मिक्सी जार में डाल के उसको ग्राइंड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सूजी को ज़रूर छानेंगे क्योंकि छानने से जब हम मार्केट से लेके आते हैं तो सूजी में कुछ ना कुछ होता ज़रूर है और छानने से वो निकल जाता है। तो फ्रेंड, अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो आप सूजी की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे दही। तो दही हमें कितना डालना है? सिर्फ एक चम्मच डालना है, ज़्यादा नहीं, और गाढ़ा और खट्टा दही हो। अगर आपके पास दही ना हो तो आप क्या डाल सकते हैं? तो आप इसमें नींबू का रस या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाढ़ा दही है तो सिर्फ एक चम्मच जाएगा। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखना है, जितना खाते हैं उतना रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने हाफ टी स्पून रखा है और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। तो दही डालने से ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। इसमें आपको फिर सूजी या इनो डालने की, सॉरी इनो वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। गलती से मैंने सूजी बोल दिया है। तो फ्रेंड, आप हमारी ये मज़ेदार सी रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, एक से दो बूंद। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं, सिर्फ एक से दो बूंद डालना है। इससे क्या होगा, अंदर से नाश्ता सॉफ्ट बनेगा और काफ़ी ज़्यादा स्पंजी बनेगा। और अब इसमें हम ले लेंगे रूम टेम्परेचर का पानी, जो हम थोड़ा थोड़ा डालेंगे, एक साथ नहीं डालना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक गिलास पानी लिया था, जिसमें से मैंने तीन हिस्सा इस्तेमाल कर लिया और एक हिस्सा हमारा बच गया है। तो यहाँ पे हम अब सूजी को फूलने के लिए रख देंगे कम से कम पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट में सूजी अच्छे से फूल जाएगी, तब तक हम दूसरा काम करेंगे। इसको साइड में रख देते हैं फूलने के लिए। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ली, आप चाहें तो पैन भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए। तो यहाँ पे देखिए जब हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाएगी तब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच ऑयल। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा राई तो राई बारीक बारीक होती है, सरसों मोटी वाली होती है। फिर इसके बाद थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे और फिर इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज डाल देंगे और प्याज को हम 10 से 15 सेकंड अच्छे से सौटे कर लेंगे। यहाँ पे हमें प्याज को बिल्कुल भी काला नहीं करना है। तो यहाँ पे देखिए प्याज हमारी अच्छे से सौटे हो गई है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो ग्रीन चिली। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप ग्रीन चिली को स्किप कर सकते हैं और आप इसकी जगह पे थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डाल सकते हैं। फिर इसके बाद एक इंच का अदरक जिसको इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया, ये डाल देंगे। तो आप चाहें तो अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन अदरक ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे गाजर। वैसे तो बच्चे वेजिटेबल खाते नहीं हैं तो इस तरीके से नाश्ते में इनको छुपा के खिला सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच लाल गाजर को अच्छे से ग्रेट करके लिया है। आप चाहे तो येलो वाली भी ले सकते हैं और चाहे तो छोटे छोटे पीस करके भी ले सकते हैं, लेकिन ग्रेट करने से लुक भी अच्छा आता है और अच्छे से कुक भी हो जाती है कम टाइम में। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्च, जो कैल्शियम से भरपूर होती है। यहाँ पे मैंने ग्रीन वाली ली, आप चाहे तो येलो और रेड वाली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम शिमला मिर्च को भी 10 से 15 सेकंड अच्छे से भून लेंगे। फिर इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे क्या, आइए आपको बता देते हैं, थोड़ा सा हरा धनिया, और इसको हम डाल के गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। कोई मसाले या नमक नहीं जाएगा, बस हमें हल्का सा वेजिटेबल को सौटे करना था। तो आप इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, जब तक ये ठंडा होगा तब तक दूसरा काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं। अगर आपका बड़ा आलू है तो आप सिर्फ एक लेना, वेट नहीं है, मुश्किल से हमारा पचास ग्राम आलू है। अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो आप आलू की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। तो इस रेसिपी की खासियत ये है कि हम इसे बिना आलू उबाले बनाएंगे, तो टाइम की बचत है, गैस की बचत है। जब भी आपका मन करे कुछ चटपटा खाने का तो दो आलू निकालिए और फटाक से इस रेसिपी को बना लीजिए। तो फ्रेंड सबसे पहले हम आलू को छील लेंगे। तो फ्रेंड अगर आप आलू नहीं डालना चाहते तो आलू को स्किप कर सकते हैं, लेकिन आलू बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो इसीलिए मैंने ढेर सारी वेजिटेबल डाला है। तो एक चीज़ तो बच्चों की पसंद की भी डाल दे ताकि बच्चे आसानी से खा लें। अगर आप डायबिटीज़ के मरीज़ हैं तो आप आलू को स्किप कर दीजिएगा डियर। तो यहाँ पे देखिए हम फटाफट आलू को छीलने के बाद आपसे मिलते हैं। तब तक आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लग रही है या नहीं, और ज़रा भी कुछ भी रेसिपी में अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बाद में आप भूल जाते हैं डियर। तो यहाँ पे देखिए दोनों आलू को मैंने छील लिया है। यहाँ पे छीलने के बाद हम ले लेंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने रूम टेम्परेचर का पानी लिया है, ठंडा ना गर्म। और यहाँ पे अब हमने यहाँ पे लिया है ग्रेटर, जो मैंने ना बहुत ज़्यादा बारीक वाला लिया है ना बहुत ज़्यादा मोटा वाला लिया है, मीडियम साइज़ वाला लिया है। और इस तरीके से हम आलू को ग्रेट करेंगे। इससे क्या होगा, आलू के जो लच्छे हैं पानी में ग्रेट करने से बिल्कुल भी काले नहीं पड़ते। अगर आप इसको नॉर्मली किसी प्लेट में डायरेक्ट करेंगे तो क्या होगा, जब तक आप इसको ग्रेट करके खाली होंगे तब तक आलू के लच्छे काले हो जाएंगे। तो पानी में ग्रेट करने से दो फायदे होते हैं, एक तो लच्छों के रंग बहुत ही अच्छा आता है और दूसरी बात वो बिल्कुल भी काले नहीं पड़ते हैं। तो चलिए फटाफट हम आलू को ग्रेट कर लेते हैं। आप चाहे तो इसको छोटे-छोटे पीस करके भी ले सकते हैं, लेकिन ग्रेट करके लेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा।
तो यहाँ पे देखिए आलू के लच्छे को मैंने ग्रेट कर लिया है दोनों आलू को। अब इसको हम हल्के हल्के हाथों से अच्छे से वॉश करेंगे, तीन से चार पानी, और इस तरीके से दबाते हुए इसका सारा पानी निकाल लेंगे। यहाँ पे आपको ख्याल रखना है, बहुत तेज़ी से नहीं दबाना है, नहीं तो लच्छे टूट जाएँगे। और यहाँ पे तीन से चार पानी वॉश करने के बाद क्या होगा, आलू का जितना भी स्टार्च है वो निकल जाएगा और नाश्ता हमारा कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा। तो जब तक ये पीला वाला पानी बिल्कुल सफ़ेद ना हो जाए तब तक आपको इसे वॉश करना है। तो तीन से चार पानी वॉश करेंगे तो ये पानी पीला वाला बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और ये जो पानी है आप इसको अपने डार्क सर्कल में या फिर आपके स्किन में बहुत ज़्यादा कालापन रहता है नीचे नीचे आंखों के, तब भी यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो आप इसको पौधों में डाल दीजिएगा, वेस्ट मत कीजिएगा। तो चलिए तीन से चार पानी वॉश करके लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए तीन से चार पानी अच्छे से आलू को वॉश कर लिया है। लच्छे देखिए कितने ज़्यादा साफ़ हो गए और कितने ज़्यादा खिले खिले हैं। अब इसको हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और इस तरीके से ट्रांसफ़र करने के बाद अब इसके अंदर हम एक इंपॉर्टेंट चीज़ डालेंगे। वो क्यों डालें आइए आपको बता देते हैं। तो अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नमक नहीं डालना है क्योंकि हमने सूजी के अंदर पहले ही डाल दिया है। तो एक से दो चुटकी हम नमक डालेंगे और एक बूंद ऑयल डालेंगे। और अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे हाथों से और इसको हम दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो नमक डालने से क्या होगा, आलू का जितना भी पानी होगा बाकी बचा हुआ आलू का वो बिल्कुल अच्छे से आलू छोड़ देगा। फिर हम इस्तेमाल करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि इसमें कितना मॉइस्चर है। अगर आप इसको ऐसे ही डायरेक्ट डाल देते हैं तो क्या होगा, बाद में आलू पानी छोड़ेगा, फिर आप नाश्ता बना नहीं पाएंगे। तो चलिए इसको दो मिनट के लिए छोड़ देते हैं, तब तक दूसरा काम करते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लिया। अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे, दो चम्मच हम इसमें डालेंगे चावल का आटा। अगर आपको चावल के आटे की recipe चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चावल का आटा बनाने के लिए आपको क्या करना है, चावल को अच्छे से वॉश करने के बाद उसको फ़ैन के नीचे सुखा लेना है। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है चावल को धूप में नहीं सुखाना है, नहीं तो उसमें एक कड़वापन आ जाता है जो टेस्ट अच्छा नहीं आता है। जब चावल अच्छे से फ़ैन के नीचे सूख जाए तो आप उसको मिक्सी जार में पीस के छान लीजिए, आपका चावल का आटा घर में रेडी हो जाएगा। नहीं तो आप मार्केट वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप नहीं बनाना चाहते। अब इसमें हम एक चम्मच डालेंगे कॉर्नफ्लावर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर ना हो तो आप सिर्फ चावल के आटे का इस्तेमाल से भी बना सकते हैं। अगर आपके पास चावल का आटा कॉर्नफ्लावर दोनों ना हो तो आप इसमें सूजी को बारीक करके डाल दीजिए। अब इसके बाद हम थोड़ा सा इसमें मसाला डालेंगे। तो थोड़ा सा सुंदर सा लुक देने के लिए कुटी हुई लाल मिर्च, एक चुटकी हम इसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी, सिर्फ एक चुटकी, थोड़ा सा गरम मसाला चौथाई चम्मच। ये मेरा होममेड है, अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। एक से दो चुटकी हींग ज़रूर डालिएगा, फ्लेवर बहुत ही अच्छे से इन्हेंस होता है और टेस्ट भी अच्छा आता है और खाना डाइजेस्ट भी होता है अच्छे से नाश्ता। और थोड़ा सा नमक डाल देंगे, एक से दो चुटकी। और अब इसके बाद डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया। तो हरा धनिया डालने में कंजूसी मत कीजिएगा, इसी से नाश्ते का लुक आएगा, टेस्ट भी आएगा। अगर हरा धनिया नहीं तो आप पुदीने का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे कलौंजी, जिसको मंगरेल भी बोलते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
ये इसे डालने से नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी होने के साथ साथ कलौंजी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये आपको कैंसर छोड़ के बाकी सारे रोगों में बहुत ज़्यादा लाभकारी होती है। तो यहाँ पे देखिए, अब इसमें हम डालेंगे क्या? सफ़ेद तिल। तो आधा चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। अगर आपके पास सफ़ेद तिल ना हो तो आप इसकी जगह पे काले तिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें चौथाई चम्मच अजवाइन डालेंगे, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही बढ़िया सा लुक भी देगी। और अब इसके बाद एक से दो बूंद ऑयल, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स मैश कर लेंगे, यानी मिला लेंगे। तो ये देखिए मिल गई है। अब इसके बाद हम इसको चटपटा बनाने के लिए इसके अंदर डालेंगे चाट मसाला। तो अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ज़्यादा नहीं डाला है, सिर्फ आधा चम्मच डाला है, जिससे हमारा नाश्ता काफ़ी ज़्यादा चटपटा बने और बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आए, क्योंकि बच्चों को थोड़ा सा चटपटा खाना ज़्यादा पसंद आता है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी ले लेंगे रूम टेम्परेचर का, पहले अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे आपको एक साथ पानी डालने की गलती नहीं करनी है। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हम बैटर रेडी करेंगे। यहाँ पे हमें ख्याल ये रखना है, बैटर हमें ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा चाहिए ना बहुत ज़्यादा पतला। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने पानी डाला था, अब मैं और डालूँगी। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी लिया था, जिसका मैंने आधा इस्तेमाल कर लिया, आधा हमारा बच गया है। अगर आपका छोटा कप है तो आपको पूरा लग जाएगा। तो यहाँ पे अभी आपको लग रहा होगा कि बैटर बहुत ज़्यादा पतला है, लेकिन बिल्कुल भी पतला नहीं है। जब हम इसको दो मिनट का टाइम देंगे तो जो हमारा चावल का आटा है वो अच्छे से फूल जाएगा, तो ये गाढ़ा हो जाएगा। इससे ज़्यादा आपको इसको पतला भी नहीं करना है, ना गाढ़ा करना है। तो चलिए दो मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे। अगर आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या मीठा वाला सोडा ऐड कर सकते हैं, लेकिन फिर वो हेल्दी नहीं होगा। तो मेरे पास दो मिनट का टाइम है, इसीलिए मैं इसे रेस्ट करने के लिए रखूँगी। दो मिनट के बाद इस्तेमाल करूँगी, तब तक हम दूसरा काम करेंगे। तो फ्रेंड पाँच मिनट हो चुका है, सूजी हमारी बिल्कुल अच्छे से फूल गई है और इस तरीके से गाढ़ी हो गई है। यहाँ पे देखिए आलू जो था वो जितना पानी छोड़ना था छोड़ चुका है। अब हम क्या करेंगे, आलू को हम इस तरीके से निचोड़ लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए और इस तरीके से आलू के लच्छे को हम सूजी के साथ ऐड करेंगे। ये देखिए कितना ज़्यादा पानी छोड़ा है, इसीलिए हमने इसको नमक लगा के रख दिया था ताकि आलू का जितना भी पानी है वो निकल जाए और नाश्ता हमारा बिल्कुल भी चिपचिपा ना बने। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको अच्छे से मुट्ठी से दबाते हुए आलू का जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल दे रहा है और सिर्फ आलू के लच्छे लच्छे ऐड करना है। और अब इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। क्या क्या आइए आपको बता देते। तो बहुत ही बेसिक मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम थोड़ा सा चुटकी भर डालेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी। सिर्फ चुटकी भर, ज़्यादा नहीं डालनी है। अगर आप ज़्यादा डाल देंगे तो कलर अच्छा नहीं आएगा। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च और एक चुटकी हम हींग डालेंगे, क्योंकि हमने इसके अंदर कोई भी मसाले नहीं डाले थे, इसीलिए हमने अब मसाले डाल लिए। थोड़ी सी अजवाइन सिर्फ चौथाई चम्मच, और इस तरीके से मसल कर डालेंगे। इससे अजवाइन का जो टेस्ट है बिल्कुल अच्छे से निकल के आता है। चौथाई चम्मच गरम मसाला जो मेरा होममेड है, अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। फिर इसके बाद डालेंगे चटपटेपन के लिए आधा चम्मच चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप एक चुटकी हींग डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालनी है। और अब इसके बाद हम इसके अंदर क्या डालेंगे, हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा चुटकी भर नमक, क्योंकि हमने सूजी के अंदर बिल्कुल भी नमक नहीं डाला था तो चुटकी भर हम नमक डाल देंगे। आलू के लच्छे के अंदर भी हल्का सा नमक होगा, इसीलिए आपको ज़्यादा नमक नहीं डालना है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मिला देना है, लच्छों को तोड़ना नहीं है, हल्के हल्के हाथों से मिलाना है, इसीलिए छोटे चम्मच का इस्तेमाल कीजिएगा। अब हमारी जो वेजिटेबल थी जिसको हमने अच्छे से सौटे करके रखा था, इसको हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने मिला लिया है। और अब इसको हम दो मिनट का टाइम देंगे ताकि फ्लेवर बिल्कुल इसके अंदर समा जाए और दो मिनट के बाद इसे हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक पैन ले लिया है, पैन को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब हमारा पैन गर्म हो जाएगा तब इसमें हम एक छोटा चम्मच ऑयल डालेंगे। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। ऑयल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तक ऑयल गर्म नहीं होगा हमें कुछ भी नहीं करना है। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें एक चम्मच डालेंगे साबुत धनिया। तो अगर आपके पास साबुत धनिया ना हो तो आप इसकी जगह पे कुटा हुआ धनिया भी डाल सकते हैं। फिर एक चम्मच जीरा, दस से पंद्रह सेकंड चटका लेंगे। एक चम्मच चने की दाल जिसको मैंने अच्छे से कपड़े से पोंछ के लिया, भिगो के नहीं लिया है। सारी चीज़ों को हमें 10 से 15 सेकंड चटकाने के बाद अब इसमें एक चम्मच हमें डाल देना है उड़द की दाल। यहाँ पे गैस का फ्लेम लो रखना है और जो बर्तन लीजिएगा थोड़ा सा भारी लीजिएगा। अगर आपके पास धुली हुई उड़द की दाल ना हो तो आप इसकी जगह पे मसूर की दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और दो हमने साबुत खड़ी लाल मिर्च को इस तरीके से तोड़ लिया है, इसको भी हम 10 से 15 सेकंड भून लेंगे। अब गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको हम मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जार में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया, बिना पानी डाले हम इसको पीस लेंगे। तो चलिए पीस के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है, हल्का सा इसको मैंने दरदरा रखा है, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं किया है। यहाँ पे हम वापस से पैन को गर्म कर लेंगे और अब इसमें हम वापस से आधा चम्मच ऑयल डालेंगे और ऑयल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तक ऑयल गर्म नहीं होगा हमें कुछ भी नहीं करना है। तो यहाँ पे हमने इसको इस तरीके से दरदरा रखा है, आपको करीब से दिखा देते हैं। इस तरीके से दरदरा इसलिए रखा है क्योंकि बाद में हम इसे इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। तब इसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज डाल देंगे, जिसको हमने इस तरीके से लंबा लंबा मोटा मोटा कट कर लिया है। प्याज को हम 10 से 15 सेकंड अच्छे से सौटे करेंगे। यहाँ पे हमें प्याज को काला करने की गलती नहीं करनी है, नहीं तो इसका कलर भी अच्छा नहीं आएगा, लुक भी अच्छा नहीं आएगा।
जब हमारी प्याज हल्की सी ट्रांसपेरेंट हो जाएगी, तब इसमें हम डालेंगे तीन कलियाँ लहसुन की। अगर आप प्याज और लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। और फिर इसके बाद एक इंच का अदरक डालेंगे। अदरक ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छे से फ्लेवर इन्हेंस होता है। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से भून लिया है, काला बिल्कुल भी नहीं किया है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे इमली। तो यहाँ पे मैंने इमली के बीज को निकाल लिया है। अगर आपके पास इमली ना हो तो आप इसकी जगह पे ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो इमली के बीज निकाल के अच्छे से लेना है, बीज के साथ नहीं लेना है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे सूखा नारियल एक चम्मच। अगर आपके पास फ्रेश वाला हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सूखा नारियल डालने के बाद इसको हम 10 से 15 सेकंड अच्छे से भून लेंगे। अगर आपके पास सूखा नारियल या ताज़ा नारियल कुछ भी ना हो तो आप इसकी जगह पे सफ़ेद तिल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको भी हम ट्रांसफ़र कर लेंगे इसी में, इसीलिए हमने इसको दरदरा पीसा था। तो देखिए इस तरीके से ट्रांसफ़र करने के बाद अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि पीसने में कोई दिक्कत ना हो, चार से पाँच चम्मच। और अब इसको हम अच्छे से पीस के स्मूथ तरीके से पेस्ट बना के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है, पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती, बिल्कुल अच्छे से पिस जाता है। अब इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ा सा चटपटेपन के लिए चुटकी भर चाट मसाला डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। और अब इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में, सॉरी कटोरी में। तो आप चाहे तो इसको ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके ऊपर लगाऊंगी तड़का, जो जिससे इसका जो इसका टेस्ट है वो भी इन्हेंस हो जाएगा, इसकी सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। और दूसरी बात, ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने इसकी थिकनेस को गाढ़ा गाढ़ा रखा है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाया। तो तड़का लगाने के लिए मैंने एक चम्मच तेल को अच्छे से धुआंधार गर्म कर लिया। फिर मैंने थोड़ा सा सरसों लिया है और थोड़ा सा मैंने जीरा और एक चुटकी हींग, इसको डाल के 10 से 15 सेकंड चटका लेंगे, काला बिल्कुल भी नहीं करेंगे और इस तरीके से ऐड कर देंगे। और ये देखिए तड़का लगने के बाद जो चटनी का लुक है वो कितना अच्छा हो गया है और टेस्ट बढ़ गया और सेल्फ लाइफ भी इसकी बढ़ गई है। 10 से 15 दिन तक ये चटनी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और इस चटनी के साथ कोई भी नाश्ता सर्व करेंगे उसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं और आगे का काम करते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको हमें रखे हुए, सारे फ्लेवर बिल्कुल इसके अंदर समा गए हैं। अब बनाने से पहले हम क्या करेंगे, इसको हम इस तरीके से छन्ने को ले लेंगे और अब इसको हम ग्रीस करेंगे ऑयल से। तो यहाँ पे आप चाहें तो फिंगर से भी कर सकते हैं, नहीं तो आप इस तरीके से ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आप इसे अच्छे से अप्लाई कर पाएंगे। तो ये नाश्ता बहुत ही कम तेल का, या फिर कह दीजिए बिल्कुल भी तेल का, बिना तेल का बन रहा है। अगर मैंने जो दो से तीन बूंद ऑयल डाला है आप उसको भी स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि इसको अच्छे से ग्रीस कर लेना है। ये जो इस तरीके से छेन छेन वाला बर्तन आता है, अगर आपके पास ये ना हो तो आप स्टीमर भी ले सकते हैं या फिर आप कोई भी थाली को अच्छे से ग्रीस करके ले सकते हैं, गोल थाली को। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा तेल ले लेंगे और अपनी हथेलियों को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे, क्योंकि ये जो मिश्रण है ये थोड़ा सा चिपचिपा है। तो यहाँ पे अगर आपको लगे कि आपका मिश्रण बहुत ही अच्छे से गीला हो गया है तो आप इसमें थोड़ी सी सूजी और डाल के रख दीजिए पाँच मिनट के लिए।
अगर आप मेरे तरीके से बनाएँगे तो परफेक्ट बनेगा। तो देखिए इस तरीके से हमें पहले इसका गोला बना लेना, फिर इसको इस तरीके से चपटा कर देना है, हल्का सा फ्लैट करते हुए इस तरीके से साइज़ का बिल्कुल बढ़िया तरीके से कटलेट का शेप दे दीजिए और इस तरीके से लगा लीजिए। ये देखिए बहुत ही आसान रेसिपी है और इस तरीके से आप बैटर को बना के रखना चाहे तो रात ही में रख सकते, बस आप इसमें नमक मत डालिएगा। ये देखिए अगर आप नमक डालेंगे तो पानी छोड़ देगा, तो नमक आप तभी डालिए जब आपको बनाना हो। तो इस तरीके से हम बना के इसके अंदर रख लेंगे। ये देखिए तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने इसके अंदर कितने बना लिए हैं, पाँच बना लिए हैं और ये मेरा छठा जा रहा है। तो अगर आपका बड़ा बर्तन है तो आप भी छः से सात एक बार में बना सकते हैं, अगर छोटा है तो आप कम ही डालिएगा। इसको डालते समय आपको ख्याल ये रखना है कि इसे बहुत ज़्यादा चिपका चिपका के मत रखिएगा, थोड़ी सी दूरी दूरी पे रखिएगा। और दूसरी बात, इसको बहुत ज़्यादा मोटा मत बनाइएगा। इसकी थिकनेस आप बहुत ज़्यादा मोटी रखेंगे तो इसको पकने में ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन पक जाएगा। तो चलिए अब इसको हम पकाते हैं। तो यहाँ पे मैंने पानी को अच्छे से गर्म होने के लिए पहले से रख दिया था, चलिए आपको दिखा देते हैं। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने वही कढ़ाई ली है जिसमें मैंने सब्जी को अच्छे से सौटे किया था, उसी में मैंने पानी रख लिया तीन से चार गिलास। दूसरा बर्तन इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बाद में हमें ही मांजना पड़ता है और टाइम वेस्ट होता है और एनर्जी भी लगती है। तो यहाँ पे देखिए उसी में मैंने पानी डाल दिया था, अच्छे से गर्म हो गया है। तब इस तरीके से हम इसके ऊपर रख देंगे अपना ये छन्ना। देखिए इस तरीके से बहुत ही आसानी से। और अब इसको हम अच्छे से ढक्कन से कवर करके कम से कम घड़ी देख के पाँच मिनट के लिए स्टीम करेंगे। यहाँ पे जो गैस का फ्लेम है वो बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा लो नहीं रखना है। तो पाँच मिनट में ये अच्छे से स्टीम हो जाएंगे और पाँच मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे। यहाँ पे आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी टिप देना चाहेंगे, बीच बीच में खोल के देखने की गलती मत कीजिए, थोड़ा सा सब्र के साथ काम कीजिए। पाँच मिनट में अच्छे से स्टीम हो जाएगा क्योंकि जो सूजी होती है उसको पकने में बहुत ही कम टाइम लगता है। आपने हलवा बनाया होगा तो आपको पता होगा सूजी कितने अच्छे से जल्दी से कुक हो जाती है, हलवा कितनी जल्दी रेडी हो जाता है। आलू के लच्छे को मैंने इस तरीके से पतला पतला करके डाला है कि उसको भी पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। और जो सब्जियाँ थी उसको मैंने हल्का सा सौटे करके डाला है तो उसमें भी टाइम नहीं लगेगा। तो पाँच मिनट में मैक्सिमम अच्छे से कुक हो जाएंगे। तो चलिए पाँच मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड पाँच मिनट हो चुका है इसको स्टीम होते हुए, चलिए हटा के देख लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से स्टीम हो चुके हैं, कलर इसका बिल्कुल अच्छे से चेंज हो गया है। यहाँ पे इसको चेक करने के लिए इस तरीके से नाइफ लेंगे और इसके अंदर डालेंगे तो देखेंगे बिल्कुल अच्छे से क्लीन निकल रहा है या नहीं। तो बिल्कुल अच्छे से क्लीन निकल रहा है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको निकाल के हल्का सा ठंडा कर लेंगे। तब मैं आपको इसको निकाल के दिखाऊंगी। अगर आप गरम-गरम निकालेंगे तो आपके हाथ जल जाएंगे और ये टूटने का भी डर है, तो हल्का सा ठंडा करने के बाद ही निकालिएगा। ये टिप आपको ज़रूर ख्याल में रखनी है कि इसे गर्म निकालने की गलती नहीं करनी है। तो चलिए इसको दो से तीन मिनट के बाद ठंडा होने के बाद आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है। अब इसको हम निकालेंगे बिल्कुल आसानी से। देखिए छोड़ रहा है क्योंकि हमने इसके अंदर ऑयल लगा दिया था, बिल्कुल भी देखिए चिपका नहीं है।
और हल्का सा जब ये ठंडा हो जाएगा तभी आप इसको निकालिएगा। ये देखिए कितने आसानी से निकल रहा है। तो चलिए आप इसको सर्व करके आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से रेडी हो चुका है। कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। ये देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल स्पंजी बना है। ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितने अच्छे से लच्छे कुक हुए, सारी वेजिटेबल कुक हो गई है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। अब आप इसको चाहे तो ऐसे ही चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं गर्मा गर्म। अगर आप बिना ऑयल का खाना चाहते हैं, अगर थोड़ा सा ऑयली खाना चाहते हैं, कुरकुरा खाना चाहते हैं, तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, चलिए आपको बताते हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से खाएंगे तो आपका वेट लॉस बहुत ही जल्दी होगा। तो चलिए आपके साथ दूसरा तरीका भी शेयर कर देते हैं जिससे बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा। तो इसे मैंने सर्व किया है दो चटनी के साथ। एक चटनी की रेसिपी शेयर की है, दूसरी चटनी यानी केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये जो मिश्रण था बिल्कुल अच्छे से फूल गया है। अब इसके अंदर हम इसको डालेंगे और इस तरीके से हम इसको पलट लेंगे एक से दो बार। और अब इसको हम तेल में डालेंगे और कुरकुरा और क्रिस्पी बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया। जब तक हमारा तेल गर्म नहीं होगा हमें कुछ भी नहीं करना है। जैसे हमारा तेल गर्म हो जाएगा अपने तैयार नाश्ते को इस तरीके से डाल देंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ही रखना है, एक बार में उतना ही डालना है जितना कि पलटने में दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे देखिए इसी तरीके से हम बाकी भी डालेंगे। गैस का जो फ्लेम है वो हमें मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं बनाना है। और एक बार में उतने ही डालने जितने की पलटने में दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने डाल दिया है तीन। ये देखिए हमारा तीसरा भी गया। और यहाँ पे हम अपना चौथा भी डाल देंगे। अगर आपका पैन छोटा तो आप एक बार में सिर्फ तीन ही डालिएगा। तो मेरा पैन बड़ा है तो इसलिए मैं इसमें एक बार में पांच डाल दूँगी सारे के सारे। तो इस तरीके से थोड़ा सा बैटर लगाने से लुक भी अच्छा आता है और टेस्ट तो अच्छा आता ही आता है, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। अब दो मिनट इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना, नहीं तो ये ऊपर से तो कुरकुरे और क्रिस्पी दिखेंगे लेकिन अंदर से बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो पाएंगे। और बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पे पकाएंगे तो ऑयली बनेंगे। तो चलिए दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको कुक होते हुए। अब इसको हम टर्न कर देंगे। यहाँ पे हम चिमटे की सहायता से इसको टर्न करेंगे ताकि ये आसानी से हो जाए। ये देखिए अब इसको दूसरे साइड भी दो मिनट पकाएंगे। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगेगा और आप इसके सामने समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। तो चलिए दो मिनट और पका लेते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए दूसरे साइड से। चलिए आपको दिखा देते हैं। ये देखिए कितना प्यारा सा कलर आ गया है। दोनों ही साइड से बिल्कुल अच्छे से डन हो गए हैं क्योंकि हमारा अंदर से पका हुआ है, इसीलिए हमें इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिर्फ चार मिनट में ये रेडी हो जाते हैं। दो दो मिनट हमें दोनों साइड से पकाना है और अब इसको हम निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। कितना ज़्यादा देखने में सुंदर लग रहा है और खाने में उससे ज़्यादा टेस्टी है। और आप एक बार बनाएंगे तो बार बार आपसे फैमिली वाले जिद करके बनवाएंगे। तो चलिए आपको इसको सर्व करके इसका फाइनल रिजल्ट दिखाते हैं।
तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल रिज़ल्ट कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है, खाने में से ज़्यादा क्रिस्पी है। चलिए आपको दिखा देते हैं कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है और सारे ही हमारे इसी तरीके से क्रिस्पी बने हैं और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। ये देखिए कितना ज़्यादा फ्लफ़ी बना है। बिना इसके अंदर हमने कोई भी बेकिंग पाउडर या सोडे का इस्तेमाल किए बिना भी इसको सॉफ्ट बनाया है, क्योंकि हमने इसके अंदर दही डाला है। और इस चटनी के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन है वो नेक्स्ट ही लेवल है। आप एक बार इस नाश्ते को इस चटनी के साथ चख लेंगे तो जब भी नाश्ता बनाएँगे चटनी ज़रूर बनाएँगे, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। तो कैसी लगी आपको हमारी मज़ेदार सी रेसिपी जिसे हमने सूजी और कच्चे आलू से बनाया है, जो आपको हर किचन में आसानी से मिल जाता है। रेसिपी में आपको कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ रेसिपी को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और फैमिली एंड फ्रेंड के साथ इस रेसिपी को दिल खोल के शेयर कीजिएगा। इसे मैंने सर्व किया है केचप के साथ। ये मेरा होम मेड केचप है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में, पति के लंच बॉक्स में ही दे सकते हैं। अगर आप डाइटिंग कर रहे हैं तो आप इसे बिना ऑयल का खाइएगा तो आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। पेट तो बढ़ेगा लेकिन वेट बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। तो चलिए, मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ इसे एंजॉय करने। आप भी बनाइए, खाइए, अपनी फैमिली वालों को खिलाइए। और रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। और रेसिपी में आपको कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्दी नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। ये देखिए कितने ज़रा सॉफ्ट है, बिल्कुल स्पंजी बने हैं, बिल्कुल अच्छे से हमारा आलू का अच्छा खिला खिला सा है, क्योंकि हमने प्रेशर नहीं दिया था। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye, take care.